मेरे प्यारे दोस्तों आपकी प्यार, महबबत और आशिवाद और दुआओं से आपके प्यारे चैनल संजी कुमार गुपता के एक मिलियन सब्सकाइबर पूरे हो चुके हैं और आज मैं एक गिफ्ट के तौर पर आपके लिए नई वीडियो लेके आया हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ये पता करेंगे कि मारवाड़ी गोड़े, काठेवाड़ी गोड़े और सिंधी गोड़ों की नसलों में क्या फरक हैं इस वीडियो में हम उनके माथे, उनके कान, आखें, गरदन, पीट, उचाई, चेहरा, इत्यादी इन सभी को जाच करेंगे और ये पता लगाएंगे कि इन तीनों की नसलों में क्या फरक हैं इस विशे पर हमने कई एक्सपर्ट्स, जजिस से बात की और उन्होंने हमको बहुत सही होग दिया और एक बात तो वो भी मानते हैं कि आजकल प्यूर नसल के गोड़े मिलना बहुत कम हो गए है ये वीडियो बहुत मुश्किल से और बहुत महनत से बनाई गई है इसको एक लाइक जरूर दें तो चले चलते हैं इस नौलेज वाले वीडियो का आनन लेने के लिए मारवारी गोड़े राइस्थान के मारवार एरिया यानि की उदैपुर, जोदपुर, चालो, रासमंद और गुजरात के जुड़े एरिया से आये हैं ये राइडिंग, स्पोर्स और एंडुरेंस यानि की लंबी दूरी की सफारी के काम में लिये जाते हैं काठ्यावारी गोड़े आये हैं गुजरात के राजकोट, भावनगर, सुरेननगर, जुनागर और अम्रेली से ये युद में काम आते थे, मराथा सेना और पथम विश्व युद में इनका भरपूर उप्योग हुआ आजकल ये बग्गियों, गुड़सवारी, पुलिस फोर्स और टैंड पैगिंग में काम आते हैं सिंधी गोड़े आए हैं पाकिस्तान के सिंध के पहाड़ी और रिगिस्तानी एरिये से ये पाए जाते हैं गुजरात के कच्छ और राइस्थान के बार्मेर और जैसन में एरिये में और ये लंबी दूरी की रेवाल चाल यानि की देशी रेस में काम आते हैं बात करते हैं इनके facial profile की, इनके माथे की बनावट कैसी होती है मारवारी गोड़ों का जो माथा होता है, पूरा सपाट होता है कोई खास उतार चड़ाव नहीं होता है इनका facial profile flat होता है, plane काठ्या वड़ी गोड़े का चहरा बीच में से थोड़ा सा दबा होता है इसे concave profile कहते है सिंधी गोड़े का चहरा माथे की तरफ से थोड़ा उठा होता है इसे convex profile कहते है ये देखिए इस photo में मारवाड़ी गोड़े का होता है सपाट चहरा काठ्या वड़ी का होता है बीच में से चहरा दबा हुआ और सिंधी गोड़े का होता है उबरा हुआ माथा इसले हम बात करते हैं कानों में फर्क की Ears Difference काठ्या वड़ी गोड़ों के कान लंबे होते हैं 18 cm कान के सिरे एक दूसरे को चूते हुए या ढगते हुए या बहुती पास होते हैं कान बिच्छु के पंजों के तरह मुड़े हुए होते हैं काठ्यावारी गोडों के कान मारवारी से छोटे होते हैं 15 cm लगभग और कान के सिरे एक दूसरे को छूते हुए ढगते हुए और या बहुत ही पास होते हैं सिंधी गोडों के कान मारवारी से ज़्यादा लंबे होते हैं 1922 सेंटी मिटर कानों के सेरे अंदर मुड़े होते हैं मगर एक दूसरे से दूर होते हैं ये देखिए तीनों गोडों के कानों की तस्वीर हैं मारवारी और काठ्यावारी दौनों के कान एक दूसरे को छूते हैं मगर सिंधी के कान खुले हुँ होते हैं एक दूसरे के को नीच होते हैं एक दूसरे के टिप्स को नीच होते हैं और काठ्यावारी कान सबसे छोटे होते हैं और सिंधी गोडों के कान सबसे लंबे होते हैं चलिए दिखते हैं कि इन गोड़ों की आँखों में क्या फरक है ये है काठयावारी की आँखें जो की मैंडग की तरह उबरी होई होती है क्योंकि इनका चेरा छोटा होता है तो वो आँखें उबरी होई ज्यादा लगती है Bulging Eyes ये है सिंधी गोड़ा और इसकी आँखें आप देख सकते हैं कि थोड़ी कम उब्रिवी होती हैं भार निकलिवी कम हैं इनकी आँखें ये है मारवारी गोड़ा इसकी आँखें सबसे कम उब्रिवी होती हैं और लीस्ट बल्जिंग आईज होती हैं इनकी पर सबसे खुबसुरत होती हैं बिलकुल कबुतर की आँखों की तरह हैं इस वीडियो में देखिए मारबारी गोड़े की सबसे कम उबरियो आँखे हैं काठे गोड़े की सबसे जादा उबरियो आँखे हैं और सिंधी गोड़े की कम उबरियो आँखे हैं चलिए अब इन गोडों की हम गर्दन की तुलना करके देखने हैं मारवाडी गोडों की गर्दन गुमाव लिये होती है पीछे से मोटी और आगे से पतली होती है और लंबी होती है और ये मोरनी की तरह दिखती है काठ्यावारी गोणों की गर्दन भी उपर से गुमाव लिये होती है पीछे से मोटी आगे से पतली होती है मगर लंबाई में मारवारी से छोटी होती है सिंधी गोणों की गर्दन बिलकुल सीधी होती है उनमें गुमाव नहीं होता है और आगे से भी ये मोटी होते हैं, पीछे से भी मोटी होती है और शरीर के साइस के एसाब से गर्दन छोटी होती है अभी देखे तीनों के गर्दन की तस्वीरें मारवारी और काठ्यावारी दोनों की गर्दन गुमाव लिये हुए है और पीछे से मोटी और आगे से पतली है परंतु काठेवारी की गर्दन मावारी से थोड़ी छोटी है और सिंधी गोरी की गर्दन जो है आगे से भी मोटी है और सिंधी गोरों में गुमाव नहीं पाया जाता है अब इन गोड़ों की हम टॉप लाइन की तुलना करते हैं यह है मावाड़ी गोड़ी की टॉप लाइन देखी इसमें पिछला हिस्सा गुलाई लिए हुए है जिसे पुनाउंस्ट क्रूप का जाता है और इसकी पीट थोड़ी गहरी है गड़ा है वहाँ पर काठेवाड़ी गोड़ी की पीट ऐसे ही होती है उसको भी पीछे खास सा गुलाई लिए होता है और उसकी पीट भी में भी थोड़ा सा गड़ा होता है थोड़ी गहरी होती है सिंधी गोड़ों की पीट थोड़ी सीधी सी होती है और इनका पिछला हिस्सा थोड़ धलका हुआ होता है जैसे स्लोपिंग कुरूप कहते हैं यह है तीनों गोणों की टॉप लाइन मावाड़ी की पीट पर और काठेवाड़ी की पीट पर तोड़ा गड़ा होता है और दोनों का ही पिछला सा गुलाई लियो होता है मगर सिंधी गोणों के पीट थोड़ी सी सीधी होती है और पिछला हिस्सा थोड़ ढलका हुआ होता है गुलाई लियू नहीं होता है अब देखते हैं इनके शरीर की उचाई की तुलना ध्यान रखे हैं कि गोणों की उचाई की नाप तो इनके आगे वाले पाउं के जस्ट पीछे चो पीट का हिस्सा होता है वहां से ली जाती है जिसे विदर कहते हैं इस पॉइंट से इसलिए ली जाती है क्योंकि ये पॉइंट कभी उपर नीचे नहीं होता है ये है मारवारी गोड़ा इसकी उचाई होती है 60 इंच से 63 इंच और ये तीनों गोड़ों में सबसे उचा होता है ये है सिंधी गोड़ा और इसकी उचाई होती है 55 इंच से 61 इंच और इनकी उचाई मारवारी से कम और काठ्यावारी से ज़्यादा होती है यह है काट्या वाड़ी गोड़े और इनकी उचाई होती है करीब अठावन इंच और तीनों में सबसे कम उचाई इसी की होती है यह देखे तीनों गोड़ों के उचाईों की तस्वीर इसमें मावड़ी गोड़ा सबसे उचा है 60-63 इंच और काट्या वाड़ी सबसे कम ठावन इंच और सिंधी की उचाई 55-61 इंच होती है मावड़ी से कम और काट्या वाड़ी से जादा अब देखते हैं इन गोड़ों की चेहरे की लंबाई यह है मावड़ी गोड़ा इसका चेहरा सबसे लंबा होता है लबख 60 सेंटिमीटर यह है सिंधी गोड़ा और इसके चेहरे की लंबाई है 50-55 सेंटिमीटर यह है काट्या वड़ी गोड़ा इसका फेस होता है 53 सेंटिमीटर चेहरे की लंबाई होती है 53 सेंटिमीटर सबसे कम लंबाई इसकी चेहरे की होती है ये देखिए तीनों गोड़ों के चहरे की लंबाई की तस्वीरें मावड़ी का है 60 cm और काठेवड़ी का फेस लेंध है 53 cm और सिंधी गोड़ों का फेस लेंध है 50-55 cm इसके अलावा इन तीनों गोड़ों में और भी फर्क होते हैं जैसे उनके मिजाज उनकी आँखों का आकार कान की खाल नथुनों का आकार गर्दन के बाल छाती का नाप नली और गामची का नाप खुर का आकार रंग और जबड़े का आकार ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जैहिंद हमारे येप्रेखने नाे कर्स evaluतिया और लो किक्शनी हमारे बद्सके देनग झाल देखने झाल झाल